वानी अपने आप में एक आभूशन है. जैसे बिना आभूशन के देह में सुन्दर्ता नहीं होती है, वैसे ही बिना मधुर एवं प्रिय वानी के मनुष्य का कोई मोल नहीं होता है. जूट नहीं बोले क्योंकि जो जूट बोलता है वह भय में जीता रहता है और जो सच्चा होता है. उसे किसी से कोई भय नहीं रहता है. अन्यपक्ष है कि वानी के स्तर पर हमेशा इनका त्याग करना चाहिए. पहला है कठोर वचन, किसी को कठोर वानी कहकर हम नैतिक दृष्टी से उसकी हिंसा करते हैं, यह त्याज है, दूसरा है असंबध वारतालाप अथवा व्यर्थ की बातें करना। जैसे किसी दूसरे की बात बढ़ा चढ़ा कर बताना चाहे वास्तविक वैसा भले ही न हो, ऐसा करने वाला निश्चित पतन को प्राप्थ होता है, आथ ऐसा कभी नहीं करें, हमेशा प्रेम, करुना और वातसल्य से पूर्ण वानी का प्रयोग करें, जिससे की सुनने वाले क का हरदय प्रसन्न हो उठे